आपका स्वागत है आज का हमारा डिसकस्ट का विश्चे है उपदारणा नयायले सबूतों पर जलता है और सबूतों के सारे पेसला देता है और सबूत पक्सकार पेस करते है लेकिन क्या आपने ये सुना है कि नयायले बिना जाच के और बिना सबूत के केस के किस्तत्य को सही और सत्य मान ले और यदि उसे नासाबित नहीं के जाता है यह फिर नेयले उसे को निज्टा एक शबोत मानने और पेसलों सुना दे यह दिन ही तो मैं आपकी जानकरी के लिए बता देता हूँ कि नेयले ऐसा मान सकते हैं बिना किसी जान के और बिना किसी सबोत के और उसके अधार पर पेशला दे सकते हैं लेकिन नेयले किस आदार प्रता सकते हैं इसके समझ में भी कानून में ब्रावदान है और उसे ही तत्य की उबदारना और विद्धी की उबदारना करते हैं जिसके लिए तक्निकी सब्दावली का प्रियोग किया गया है यह यह तिनों इस अप्त उबदार ना कर सकेगा, उबदार ना करेगा, और निश्या एक सबूत, सबसे अधिनियम की दारचार में प्रिपासित किये गए हैं. सबसे पहले हम समझते हैं कि उबदार का अर्त क्या होता है? उबदार का अर्त है किसी जीज को मान लेना, जब ने जाहले किसी तत्य को मान ले या किसी तत्य की अस्तत्य को उबदारित कर ले तो उसे उबदार करते हैं और जिस पक्सकार के प्रक्स में उबदार ना की जाती है उस पक्सकार को जिस तत्य की उबदार ना की की गई है साबित करने के आप सेकता नहीं है उसे साबित नहीं करना पड़ता है उस तत्य को इसमें बीना जाज के और बीना सबूत के किसी तत्य को सत्य माल लिया जाता है यह एक अनुमान होता है जो विपरित साथ से नहीं मिलने पर किया जाता है अब हम तत्य की उपदारना और विदी की उपदारना सब्दा अली को एक एक करके समझते हैं तो एक तत्य की साबित होने पर दूसरे तत्य का निकल जाता है, तत्य की उपदाना हमेसा खंड़नी उपदाना होती है, जब किसी तत्य की उपदाना कर ली जाते है, किसी तत्य को माल ली जाता है, तो परतिपक्सी पक्सकार सबूत के द्वारा साख्षे के द्वारा उस तत जो कंड़नी होती है, यहाँ कंड़नी होने का हमें इस सब्दावली से भी अरत निकलता है, जीसे उपदाणा कर सकेगा, कर सकेगा में जो कर सकेगा सब्दे, इसी का अरत यह निकलता है, कि यह नहीले के विवेका देन सकती है इसमें नहीले बादे नहीं है कि वह थत्ते की उपदार न करे कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता इसका इंगलिस वाइले में प्रेजूम जो कि नहीले को विवेका देन सकती परदान करता है जो कि जो खंडनी उबदाना होती है उसमें इसका वर्ड है सेल परजूम जो कि नयायले को विवेका दिन सक्ति नहीं देता है नयायले इसको उबदाना करने के लिए बात दे होता है और इसलिए ये सब्दावली इसमें लिखी गई है उबदाना करेगा इसके अलावे नयायल कर सकेगा हो या उपदार्ण करेगा इन दोनों को परतिपक्सी फक्सकार खंडित कर सकता है साक्से द्वारा सभू द्वारा क्योंकि ये दोनों ही खंडगी उपदार्णा है उपदार्णा करेगा विदी की उपदार्णा में आती है जरकी उपदार्णा कर सकेगा तर्थे की उबदारना में आती है, साक्से अधिनियम की दराचार में उबदारना कर सकेगा, वो इस परकास से परिवाशित किया गया है, जहां कहीं भी इस अधिनियम में, कहने का रता है साक्से अधिनियम में, ये प्रावदान है कि नयायले की शित्ते की उबदारना कर सकेगा, वहां नहेले या तो तत्य को साबित मानेगा या फिर सबूत की मांग कर सकता है जिसके समरी पावर है नहेले की कि नहेले तत्य को साबित मान ले या सबूत की मान करें और या साबित तब तक ही माना जाता है जब तक ही भी फिर जोप से नासाभीत नहीं कर ते जाए उपदारना कर सकेका सवदा आले में नैले, या तत्थ्य को साभीत मानले या सथूत की मानक कर सकता है यह दे उसे नासाभीत नहीं किया ओआ है इस ना सबित कर दिया गया है तो खंडित हो जाएगा वे दारणा उपदारणा खंडित हो जाएगी तत्य की उपदारणा में उपदारणा कर्श केगा इस सब्दावली के तरगत जो सक्षे दिनली में प्रावदान है वो दारा 114, दारा 86, दारा 90, दारा 87, आति प्रावदान सब्दारणा के अंतर गताते हैं वीदी की उपदारणा करत्रिम उपदारणा है, करत्रिम अनुमान है जो की वीदी के अनुस्तार निश्चित के जाते हैं जो की कानुन के अनुस्तार निश्चित के जाते हैं इसमें नियारी का विवेक नहीं होता है वीति की उपदार्णा दोतर क्यों हो सकती है खंड़नी और एकंड़नी खंड़नी जो उपदार्णा है इसमें उपदार्णा कर सकेगा सब्दावली आती है जबकि एक खंड़नी उपदाना में निश्टा एक सबूत आता है कनकले सुपरोप आता है साखसे दिनियम की दराचार के अनुसार उपदाना कर सकेगा जो सब्दावनी है उसके अनुसार इस दिनियम में जहां कहीं भी यह नियर्देश है कि कोट किसी तत्य की उपदाना करेगा तो नियाले तत्य को साबित मानेगा जब तक कि उस तत्य को ना साबित नहीं किया जाता है जब तक कि तत्य को ना साबित नहीं किया जाता है तब तक नियाले इससे तत्य को साबित मानेगा जहां इसा दिन्य में इसा प्रावदान है कि नयले उबदारना करेगा तो वहाँ नयले की जो व्यक्राव जिन सकती है वो खत्म हो जाती है और नयले को केवल उस तत्य को सबित मानना पड़ता है नयले सबित मानने के लिए बाते है उबदारना कर सकेगा सब्दावली खंडली उपदारना के अंतरगत आती है इसके अंतरगत सक्षे दिनेमुंग का सेक्षन 79, 80, 81, 89, 107, 108 आधी प्रावदन आते हैं तिस सब्दावली है निश्चाईक सबूत यह है एक खंडली उपदारना होती है जो की विद्दी उपदारना के अंतरगत आती है यह है निश्चाईक परमान होते हैं निर्विवाद परमान होते हैं जिन पर को विवाद नहीं होता और जिस तत्य को निस्टाइक सबूत माल लिया जाता है उस तत्य को खंडित करने के लिए परतेपक्सी पक्सकार सबूत साख से देने के लिए हनुपत नहीं होता है नियाले उसको इसे अनमती नहीं देता है इसमें section 41 section 113 113 आधी प्रावदान निस्टाइक सबूत के अंपर दकताते हैं 122 जो की legitimate course Talking के समझ में है निस्टाइक सबूत में साक्से अधिने में प्रावदान है की सब्ताइक द्वरा एकत्ते तत्य को जिसको साबित माना है उसके विप्रित साख से देने की अनमती नहीं होगी अनम के नहीं होगी तत्य की उपदार्णा और विद्धी की उपदार्णा में नहीं होती है और विद्धी की उपदार्णा में नहीं होती है विद्धी की उपदार्णा में नहीं कोट को राएक निर्डिस होता है कि वह तत्य की उपदार्णा करेगा जबकि तत्य की उपदार्णा में नहीं तत्य की उपदार्णा कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है नहीं इसमें ब आपको परिज़े दिया है नेक्स्ट वीडियो में हम रेस्ट रेस्टे के समझ में डिसक्रस्शन करेंगे तब तक लिए नमस्कार धन्यवाद करेंगे दिया है